चैनल को सब्सक्राइब करें और नए पोस्ट पानी के लिए बेल आइकन दबाएं करने के लिए संकट निवारण राम बोध मंत्र राम बान उपाए है इस मंत्र को प्रतिदिन सुनने से मनुष्य अपने जीवन को खुशहाल और सुरक्षित रखने में सफल हो सकता है जो कोई भी इसकी साधना स्वयम करना चाहे तो इसकी विधी इस प्रकार है सर्व प्रत्थम किसी भी शुब मुहुर्थ में शुकल पक्ष की नौमी को यह प्रयोग आरहंब करें गनेश जी वो अपने गुरु जी का पूजन करें राम दर्बार का एक चित्र ले लें किसी बाजोट पर रखकर विधिवत पूजा करें यह प्रयोग आपको अपने समय की अनुकूलता पर प्रातह या शाम को कर सकते हैं आपका मुह उत्तर दिशा में होना चाहिए जब आप यह प्रयोग कर रहे हों इसका जाब 27 की संख्या में करें इस मंत्र को केवल नवमी दिथी को ही पूरे साधन के साथ करना है जाब करने के लिए रुद्राक्ष की माला ले सकते हैं मंत्र प्रति दिन सुनने से भी लाब होगा मंत्र प्रति दिन सुने चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद ओम नमो आदेश राजा दशरत का राम लक्ष्मन दोनो भाई विश्वा मित्र से शक्ती पाई जा ताड का मार गिराई मुनी वशिष्ट विश्वा मित्र का चेला चौदह वर्ष वनवास किये वनवन फिरे अकेला पाकर मित्र निशाध राज जैसा दिया वचन सो पहला बल छल चले नहीं सामने पाया हनुमंत सा चेला खाये जूटे बेर शबरी के दिया प्रेम सो हेला थे राम जो बली को मारा जब सुग्रीवन ललकारा ले संग जामवंत अंगद नल नील सो भाई राम नाम के पत्थर पर राम लिख की पार समंदर सी खाई मार दिया दुष्ट रावन को हो गयर घुराई मेरा काजवी ऐसा कर जो जो चाहूं सो पाई आगे आगे लच्वन चाले पीछे सीता माई कल युग माही राम चाले चाले हुनमंत जुधाई लगी लगी लो राम नाम की सो वैकुंठ को पाई मेरी भक्ती गुरू की शक्ती चलो मंत्र इश्वरो वाचा आदेश आदेश